दोस्त, आप सभी लोग यूपी NEET का काउंसलिंग कर रहे हो और चॉइस फिलिंग भी आप कर रहे हैं और आप सिक्योरिटी अमाउंट जो दो लाख रुपया का है वो भी आप पे कर रहे हैं। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि यूपी NEET का जो काउंसलिंग में बदलाव हुआ है, जो चेंजेज हुआ है, उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। हाँ दोस्त, क्या इफेक्ट पड़ेगा, मैं आपको सचेत करना चाहता हूं कि आप अपना स्ट्रेटजी इस तरह से बना के रखें कि कोई दिक्कत ना हो एमबीबीएस एडमिशन में। हाँ, सही सुन रहे हो आप। तो इसका क्या इफेक्ट होगा और इसका सॉल्यूशन क्या होगा, हम दोनों बात करेंगे इस वीडियो में। पहला प्रॉब्लम को काउंट कराते हैं आपको, उसके बाद सॉल्यूशन बताऊंगा। दोस्त, जो चेंजेज आए हैं काउंसलिंग में, ये आप जो देख रहे हो यहाँ पे, मैं, मैं अभी बताना चाह रहा हूं कि जो चेंजेज आए हैं यूपी के काउंसलिंग में, उसके कारण से कट ऑफ में चेंजेस ज्यादा होने के पॉसिबिलिटीज है। अच्छा जी, क्या पहले समझना आराम से। जैसे पहला चेंज यूपी काउंसलिंग में क्या है कि जो सिक्योरिटी अमाउंट है वो आपको ऑनलाइन जमा कर देना है दो लाख रुपया प्राइवेट कॉलेजेस के लिए। अच्छा भैया, तो इससे क्या अंतर पड़ता है? इससे अंतर ये पड़ता है कि सिक्योरिटी अमाउंट जब ऑनलाइन जमा हो रहा है तो लोग अपने घर बैठे घर बैठे ही चॉइस फिल कर रहे हैं और पेमेंट कर रहे हैं, उनको कोई टेंशन नहीं है। आने जाने टिकट कम समय में बहुत सारे बच्चे छूट जाते थे, क्योंकि सेकेंड चेंजेस ये है कि रिपोर्टिंग सेंटर मतलब नोडल सेंटर कहीं नहीं जाना है। पहले क्या होता था कि नोडल सेंटर यूपी में लखनऊ में जाके डॉक्यूमेंट को चेक कराना पड़ता था और डीडी बना के जमा करना पड़ता था दो लाख रुपया का। अब ये नहीं करना है तो क्या हो रहा है, लोग अपने घर बैठे ही दो लाख रुपया पेमेंट कर दे रहे हैं ऑनलाइन और चॉइस फिल कर दे रहे हैं। एडमिशन मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो क्या हो जाएगा, वो अपना वापस दो लाख ले लेंगे। अब क्या हो रहा है कि सारे लोग बड़े आसानी से काउंसलिंग कर रहे हैं, टेंशन नहीं है, तो इसका भी इफेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ेगा। हाँ जी, बहुत ज़्यादा पड़ेगा। कट ऑफ में इंक्रीमेंट आ जाएगा, कट ऑफ हायर एंड पे चला जाएगा, कट ऑफ बढ़ जाएगा। जो ऊपर के कॉलेजेस है उसमें कट ऑफ ज़्यादा बढ़ने के चांसेस है। सही सुन रहे हो आप। हाँ, जो मुस्लिम माइनॉरिटी कॉलेजेस है उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस लास्ट ईयर के अकॉर्डिंग नहीं पड़ेगा। वैसे जनरली ट्रेंड यही है यूपी में कि राउंड वन का कट ऑफ कम होता है, तो जो मौका राउंड वन में मिल गया वो मिल गया, वो कम होता है, और राउंड टू में कट ऑफ इंक्रीज कर जाता है।
अच्छा जी, लास्ट ईयर 21 में देखोगे तो ये वाला बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया गया था। तो ये जो दो चेंजेस मैंने लिखे हैं Counselling procedure में जो चेंज हुआ है, तो मैं ये कहूँगा कि राउंड टू का कॉलेज का कंसीडर करके चले कट ऑफ का। 21 में जो मैंने ऑलरेडी वीडियो में बताया हुआ है आपको कि 21 में राउंड टू का क्या कट ऑफ रहा है, उसको देख के ही अपनी चॉइस फिल करें। और चॉइस फिल करने से पहले जो कॉलेज आपको मिल रहा है, जैसे 400 पे नीट के स्कोर पे कोई कॉलेज आपको मिल रहा है, उसके ऊपर का भी करे, जो 500 कट ऑफ जाने वाला हो उसको भी करे, जो 200 जाने वाला है उसको भी नीचे जरूर करे, क्योंकि अगर कट ऑफ इंक्रीज कर गया, इसका मान के चलते एक्स वाई जेड कॉलेज है, अगर कट ऑफ इंक्रीज कर गया तो कम से कम नीचे वाला में तो सीट मिल जाएगा दोस्त। इसीलिए चॉइस फिल मैक्सिमम करे। हाँ, ये बात जरूर है कि जिसमें लेना है इसी में करे, लेकिन कट ऑफ अगर बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर गया, और दूसरा रीजन भी मैं बताऊंगा, तो आपके पास कोई सीट तो होना चाहिए एमबीबीएस का, समझ रहे हो। तो ये पूरा कंडीशन ये हो गया कि जब Counselling procedure चेंज हो गया तो कट ऑफ में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाएगा। राउंड टू जैसा कट ऑफ को दिमाग में कंसीडर करके चले, राउंड वन जैसा नहीं 2021 का, राउंड टू जैसा कट ऑफ इंक्रीज समझ के चले। अब नेक्स्ट बात है कि अदर स्टेट के Counselling में भी चेंजेस हुए हैं, जैसे जो इफेक्ट इस स्टेट को करेगा वो है पहला तेलंगाना। यस दोस्त, तेलंगाना इसको बहुत इफेक्ट करेगा, क्योंकि तेलंगाना एक ओपन स्टेट है और यूपी भी ओपन स्टेट है। तो जो स्टूडेंट 400, 350, 500, 550 इस तरह के जो स्टूडेंट स्कोर करते थे वो दो जगह जाते थे, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश। उनके केस में क्या हुआ कि ये दोनों स्टेट ने अपने स्टेट के बच्चों को ज़्यादा प्रेफरेंस दे दिए। लगभग में अगर तेलंगाना की बात करें तो लगभग में 1200 जो सीट था अदर स्टेट के बच्चों को, उसको ख़त्म करके लगभग में 160 सीट बचा, बस 160। मतलब ज़्यादा बच्चे कहाँ के ले रहे हैं, वो अपने डोमिसाइल के, और अदर स्टेट के लिए कितना बचा, मात्र 160 सीट। तो क्या हो जाएगा दोस्त, जो साढ़े चार सौ तीन सौ वाला बच्चा अपना ऑप्शन यूपी को भी बना के चलेगा, तो यहाँ पे आपको एडमिशन मिलने में दिक्कत हो जाएगा। तो ध्यान दे के ऐसे करना है। नेक्स्ट क्या है कि आंध्र प्रदेश ने ऐसे ही लगभग में सोलह सत्रह सौ को सीट को लगभग में 140 सीट के रेंज में कर दिया, अब घटा दिया अदर स्टेट के बच्चों के लिए। तो लगभग मैक्सिमम जो सीट बचा हुआ है वो 300 से 325 के रेंज में अदर स्टेट के स्टूडेंट को दो स्टेट में मिला के बचा, तो भैया ये बहुत दिक्कत हो जाएगा। यहाँ जब कट ऑफ इंक्रीज करेगा तो कहाँ बचा जाएगा? यूपी में, क्योंकि यूपी क्या सोच रखा है लोग कि कम फीस का कॉलेज है और वो तुरंत चॉइस फिल बड़ा आसानी से कर दे रहे भी, तो इसीलिए यूपी का कट ऑफ इस कारण से भी बढ़ जाएगा। तो अपने दिमाग में राउंड टू के कट ऑफ को कम से कम लेके चलो और इस तरह से चॉइस फिल करना, समझ रहे हो बातों को? तो इसीलिए मैंने आपको सचेत कर दिया है। ये पहला सचेत किया, सॉल्यूशन बताया कि ज्यादा चॉइस फिल करना, नीचे का भी कॉलेज कर देना है। अब आते हैं कि सेकेंड ऑप्शन में डीम्ड यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन करके चलना सॉल्यूशन के रूप में, कि अगर सीट यूपी में ना मिले आपको तो डीम्ड में कम कट ऑफ पे एडमिशन कहीं मिल जाए। दूसरा राउंड टू का रजिस्ट्रेशन डीम्ड का कर लेना आप। उसके बाद आपके पास ऑप्शन बचता है हरियाणा का, वहां देख सकते हो। उसके बाद बिहार का, अगर बिहार में ले सकते हो एडमिशन तो बिहार का भी रजिस्ट्रेशन कर लेना, समय मिलेगा आएगा फिर से रजिस्ट्रेशन मैं बताऊंगा। उसके बाद आप वेस्ट बंगाल का हर राउंड में रजिस्ट्रेशन होता है, जरूर करके रखना। यह सब सॉल्यूशन है दोस्त। उत्तराखंड का आएगा राउंड टू और मॉपअप राउंड मैं बताऊंगा, वहां करके रखना है, समझ रहे हो। कर्नाटका का करके रखना है, कर्नाटका का जो किए हैं वो बहुत सही किए हैं, क्योंकि अगर एडमिशन नहीं मिलेगा तो एक ऑप्शन बना रहेगा, वहां ट्राई करेंगे एडमिशन का। और कर्नाटका में अगर नया चेंजेज आएगा रजिस्ट्रेशन का तो मैं जरूर बताऊंगा। तो ये सोल्यूशन है आपके लिए। अगर आपको कोई डाउट है तो हमारे एक्सपर्ट से बात करें, वो हेल्प करेंगे आपके एडमिशन एंड गाइडेंस में। यस, अगर जिस स्टूडेंट का स्कोर 250 से नीचे है, 275 से नीचे है, तो वो रिलैक्स ना रहे, वो अदर ऑप्शन देखते रहे। लगभग में 300 स्कोर वाले बच्चे, 300 वाले स्कोर वाले बच्चे को सीट मिल जाएगा यूपी में, लेकिन इसके नीचे वाला है तो टेंशन में रहे, मतलब वो अलग-अलग जगह का अप्लाई करके रखे। टेंशन का मतलब ये हुआ, टेंशन लेने से नहीं होगा, उसके सॉल्यूशन खोजना है हम लोगों को, तो हम लोग खोजेंगे, मिलके खोजेंगे। होप से बड़े अच्छे लग रहे हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.